हेलो फ्यूचर ऑफिसर्स, कैसे हैं आप सब लोग? बुक लेने के लिए बहुत बेचैनी है, हर कोई बोल रहा है बस एक कोई बढ़िया बुक बता दो, बस सारा सिलेबस कवर हो जाए, काम ख़त्म हो जाए। पर कहाँ से बुक लाई जाए, एक बुक में कहीं कोई सिलेबस है ही नहीं, तो आप कहाँ से ढूंढ लोगे। मैंने किया सिविल इंजीनियरिंग, तो हमारे पास तो अधिकतर सब कुछ पहले से ही कलेक्ट रहता है नोट्स में, बहुत पहले से ही था। तो कुछ चीज़ ज़रूरत थी वो मैंने इधर उधर से, कुछ साइट से, कुछ बुक से कलेक्ट कर लिया, सिलेबस पूरा कंप्लीट करके रख लिया। और वही सारे नोट्स में बना, अपने नोट्स टाइप करके बना के क्वेश्चन सारे आप लोगों को मैं रोज़ देती हूँ। तो सारे सिलेबस का जब मैं आपको एक एक पीडीएफ बोली हूँ दे दूँगी, एक एक क्वेश्चन का आंसर हिंदी में भी कन्वर्ट करके इंग्लिश में भी टोटल दे देंगे, तो आप बुक के पीछे ना पड़ो, बेस्ट है, क्योंकि किसी भी बुक में सिलेबस है नहीं। अब जाओगे कितनी बुक खरीदोगे, एक दो के पहली तो ये वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग की है, संतोष कुमार गर्ग की, जो हम लोग के बीटेक में पढ़ाई जाती है, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग वॉल्यूम फर्स्ट, ठीक है। इसमें कुछ सिलेबस मिलता है, पूरा तो नहीं कह सकते, कुछ मिल जाएगा। हम्म, तो आप अगर ख़रीदना ही चाहते हो, नहीं मान रहे हो, बहुत दिल कर रहा है बुक <laughs> खरीदने का, तो ये खरीद लेना एक ये, और उसके बाद में इसमें कुछ सिलेबस मिल जाएगा। हम्म, दूसरी बुक है solid and hazardous waste management. अब उसमें तो कुछ सॉलिड का मिल जाएगा, SOLID WASTE MANAGEMENT का, इसमें कुछ मिलेगा सॉलिड एंड हैजार्डस का मिल जाएगा, लगभग लगभग मिल जाएगा। तो आपको बुक लेनी है तो आप एक भी ये भी ले सकते हो। तीसरी बुक है solid and liquid waste management, ये तो सबको पता है, थोड़ी फेमस बुक है, वासुदेव रा-, राजा राम की है ये, ये भी ले लीजिए आपको अगर लेना है, इसमें भी कुछ मिल जाएगा। लेकिन इसकी तो आपको पीडीएफ ऑनलाइन वैसे ही फ्री में मिल रही, ले लीजिए, इसकी आप पीडीएफ ले सकते हो। तो लगभग लगभग कुछ सिलेबस इससे मैच कर जाता है, तो आप इसकी ऑनलाइन पीडीएफ फ्री में मिलती है, डाउनलोड करके थोड़ा देख लीजिएगा, मिल जाएगा थोड़ा सा सिलेबस। उसके बाद चलते हैं हिंदी वालों के लिए, मुझे अभी तक बस एक ही बुक मिली है, थोड़ी थाड़ी ठीक है, पर्यावरण और परिस्थिति की, कुछ सिलेबस इसमें मिलता है हिंदी वालों के लिए। लेकिन आप एक बात बताइए, एक और हाँ बुक बची थी solid waste management, Jagveer Singh A L Ramanathan, ठीक है। इतनी सारी बुक हैं, इसमें सबसे मिला मिला के आप पढ़ोगे ना कंप्लीट, फिर भी सिलेबस नहीं कर पाओगे, ये मुझे पता है।
इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आपको अगर बुक लेना है तो आप एक बुक ये वाली ले सकते हो, solid and liquid waste management. अभी तक जहाँ तक मुझे ठीक लगी है, मैंने लगभग जितनी बुक मतलब हो सकती थी SOLIDWASTE पे मैंने सारा कुछ खंगाल लिया है, ऑनलाइन साइट्स भी सारी देख ली हैं। और उसके बाद से कुछ नोट्स लेके मैंने एक एक पॉइंट टू पॉइंट नोट्स बनाया है पूरे सिलेबस का, कि अच्छे सिलेबस कवर हो जाए और सारे क्वेश्चन मैंने बनाए हैं। तो जब मैं एक एक टॉपिक का आपको फाइव फाइव हंड्रेड क्वेश्चन में कोशिश करूँगी मैं बना बना के सारा दूँ कि आपकी बढ़िया तैयारी हो जाए। अगर आपको बुक लेनी है तो आप ये solid and liquid waste management की ले सकते हैं और हिंदी वाले पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी की ये बुक ले सकते हैं, इसमें कुछ सिलेबस मिल जाएगा। लेकिन मुझे लगता है पैसे फंसाने वाली बात है। अभी ये सब में आप जाके ना अपना पैसा फंसाओगे और इतनी मोटी मोटी बुक है और उसमें भी पूरा सिलेबस नहीं, कि ऐसा नहीं कि आप एक बुक खरीद लो भाई पूरा सिलेबस मिल गया, सारा क्वेश्चन भी मिल गया, आप प्रैक्टिस कर ले रहे हो, ऐसा तो होगा नहीं। जहाँ तक अगर मैं आपको सजेस्ट करूँ तो मैं एक एक चीज़ का पॉइंट टू पॉइंट नोट्स बना रही हूँ, मेरे पास पहले से ऑलरेडी भी है, और मैं सारे क्वेश्चंस भी आपको बहुत ज़्यादा कम से कम पंद्रह सोलह सौ क्वेश्चन तो मैं खुद आपको बढ़िया से एक एक टॉपिक से बना के दे ही रही हूँ। तो आप क्यों चक्कर में पड़े हो ना, पता है आपको कोई भी बुक लेने की सजेशन दे ही देता है। जब भी कोई ऐसा एग्ज़ाम निकलता है कि जिसका थोड़ा सा सिलेबस नहीं मैच करेगा ना, तो फिर धड़ाधड़ बुक छपनी शुरू हो जाती हैं। फिर कोई ये नहीं देखता कि बुक की क्वालिटी क्या रही होगी, ये किसी के लिए सही पड़ेगी कि नहीं, स्टूडेंट को लूटना शुरू हो जाता है। तो ये तो अभी बाज़ार में बहुत सी बुक आएँगी नई नई, एक से एक निकलेंगी और सब यही दावा होगा कि सिलेबस सारा कवर हो जाएगा, कवर हो जाएगा। लेकिन कितना कवर हो जाएगा? जो पहले से जिसके पास नोट्स होगा, जो पहले से एक एक टॉपिक का बना के रखा होगा, वही आपको सही से बता सकता है। बाकी मार्केट में बहुत सी बुक्स हैं, मैंने आपको बता दी हिंदी मीडियम के लिए, इंग्लिश मीडियम के लिए कौन कौन सी हैं। Solid waste management present and future challenge हो गई एक, हिंदी के लिए पर्यावरण पारिस्थितिकी हो गई, और एक solid and liquid waste management, ये थोड़ी सी ठीक है मुझे, ये फ़िलहाल फिर भी ठीक लगी है। आप लेना चाहें तो इसको ले लीजिए। उसके बाद में solid and hazardous waste management, इसमें भी कुछ टॉपिक्स मिल जाएंगे आपको, और इसमें तो मिल ही जाएंगे क्योंकि ये बीटेक की बुक है, इसमें मिल जाएंगे आपको। तो मैं आपको जहाँ तक मैं सजेस्ट करूँ, आपको जब मैं pdf सारे सब्जेक्ट मतलब पूरे सिलेबस की दे ही दूँगी, एक एक टॉपिक का, एक एक चीज़ का, तो आप बुक ना खरीदीजिए, आपके लिए बेस्ट रहेगा। और आपको लगता है नहीं हमको बुक लेनी ही लेनी है, तो आप इसमें से जो भी आपको बुक पसंद हो आप लीजिए और फिर अपना सिलेबस कलेक्ट कर सकते हैं पॉइंट टू पॉइंट अलग अलग से, और कुछ ऑनलाइन से भी कलेक्ट कर लीजिए, कुछ आई आई I T की वेबसाइट से भी आपको काफ़ी कुछ सिलेबस मिल जाएगा जो मैच करेगा, तो आप एन पी टी एल की वेबसाइट पे भी जाके कुछ कलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा सिलेबस हर जगह से मतलब कर सकते हो। लेकिन मुझे लगता है कि आपको पूरा फोकस होकर एग्ज़ाम पे ध्यान देना चाहिए। जो आपको सारा मटेरियल हम खोज के पहले ही रखे हुए हैं, मेरे पास पहले ही ऑलरेडी है, मैं आपको दे रही हूँ ना, एक एक मैं बना के एक एक चीज़ का वीडियो, एक एक चीज़ का पीडीएफ, एक एक चीज़ का पॉइंट टू पॉइंट मैं क्वेश्चन सारा दूँगी। क्वेश्चन तो मैं इतने दे दूँगी ना आपको, एक टॉपिक की आपकी प्रैक्टिस करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, कभी आपको दूसरे चैनल पर घूम के देखना ही नहीं पड़ेगा कि आपका इस सिलेबस का एक पॉइंट भी नहीं छूटेगा। और जो थोड़ा थोड़ा बचेगा ना उसको मैं कार्ड जैसा बना लूँगी, नोट्स खुद बना लूँगी। और जब बचेगा तो मैं संडे संडे, मुझे लगेगा कि एक टॉपिक या एक लाइन भी छूट रही है ना, तो संडे संडे को एक्स्ट्रा ऑन लाइव में पढ़ा देंगे और क्वेश्चन भी सारे संडे संडे को ऑन लाइव करा देंगे। तो मैं आपको बेस्ट सजेशन दूँ, आपने पैसे बर्बाद मत करिए। अगर एक बुक में सिलेबस कहीं मिलता है तो मैं आपको जो बोल देती कि ये बुक ले लीजिए, आपका काम हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। तो आप बुक खरीदेंगे, आप पैसे बर्बाद करेंगे। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि फ़ायदा तो भाई होगा, बुक खरीदोगे फ़ायदा होगा, लेकिन इतनी मोटी बुक पढ़ोगे और पढ़ने के बाद में रिवाइज़ करके, और वो भी बुक एक में तो है नहीं, अलग अलग खोज खोज के नोट्स बनाओगे, फिर उसके बाद में सारा कलेक्शन करोगे, फिर क्वेश्चन आंसर कहाँ से लाओगे, वो सारा कलेक्शन करोगे, तो बहुत टाइम लगेगा। और इतना सारा टाइम अगर आप पढ़ने में दे दोगे ना अपना, मतलब कि हम इतना जितना मैं दे रही हूँ ना पीडीएफ बना के भी मैं सारी सिलेबस का टॉपिक बाय टॉपिक दूँगी, उसके बाद में क्वेश्चन भी आपको मैं एक हज़ार डेढ़ हज़ार तो डेढ़ दो हज़ार तो मैं ऑलरेडी प्रोवाइड करा ही दे दूँगी। तो आप क्यों इतना मेहनत कर रहे हो बिना मतलब बुक के पीछे? और आपको लगता है तो मैंने बुक बताई है, एक बार फिर से देख लीजिए। और सॉरी अगर बुरा लगा हो, लेकिन सही बात तो यही है। जैसे ही कोई एग्ज़ाम आता है मार्केट में बुक की भरमार आ जाती है, क्वालिटी का कोई मतलब नहीं होता, क्वांटिटी बहुत सारा हो जाती है और हर कोई बताने लगता है ये बुक ले लो, वो बुक ले लो। और हम लोग स्टूडेंट भी बहुत पागल होते हैं, बस बुक खरीदने के पीछे दौड़े दौड़े घूमते हैं और इधर उधर कलेक्ट ही करते रह जाते हैं, तब तक पता चलता है एग्ज़ाम की डेट आ गई, एग्ज़ाम हो गया और सिलेक्शन भी नहीं हुआ, फिर अगले की ओर भागते हैं।